हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं आज Option Trading के बारे में बात करूंगा और आपको एक ऐसे फीचर के बारे में बताऊंगा जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड थी और पूरी इंडिया के अंदर जितने भी Algo प्रोवाइडर हैं ये फीचर कोई भी प्रोवाइड नहीं कर रहा। इस फीचर से आपकी ट्रेडिंग के अंदर चार चांद लग जाएंगे अगर आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर हैं। तो ये जो फीचर है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। अगर हम आप हमारा बॉट पहले से यूज़ कर रहे हो तो ये चीज़ें आप इजीली समझ पाओगे। अगर आप नहीं कर रहे तो आपको पहले की कुछ वीडियो देखनी पड़ेगी कि बॉट कैसे काम करता है, then आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हो। ये ओनली फॉर option ट्रेडर के लिए, इसका इस फीचर का स्पॉट से फ्यूचर से कोई वास्ता नहीं। तो जो Option Trading करते हैं वो इस फीचर का यूज़ करके काफ़ी बेनिफिट ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये हमारी वेबसाइट है, मेरा डैशबोर्ड है। हम इंडिया के अंदर सात ब्रोकर सपोर्ट करते हैं, जिसमें से दो इंटरनेशनल ब्रोकर है, FXCM ये इंटरनेशनल ब्रोकर है और Binance एक क्रिप्टो एक्सचेंज है, ये भी इंटरनेशनल ब्रोकर है। बाकी पांच इंडियन ब्रोकर के नाम आपको दिख रहे हैं। ये हमारी वेबसाइट है NextLevelBot.com। आप यहाँ विजिट करके ज़्यादा जानकारी ले सकते हो, वीडियो के पेज पे क्लिक करके वीडियो देख सकते हो और ऑफिशियल चैनल का लिंक आपको इसी पेज पे बॉटम में मिल जाएगा। आपको दिखा देता हूँ फुटर पे, ये रहा ऑफिशियल चैनल का लिंक, आप यहाँ पर जाके वीडियो देख सकते हो। अब आ जाते हैं हम फीचर पे। फीचर कैसे काम करता है थोड़ा सा आपको आइडिया दे दूं। बहुत सारे लोग हैं जो option में ट्रेडिंग करते हैं, तो मैं as a example bank Nifty को आज टारगेट करूंगा, आप इसी से कंपेयर कर सकते हो। और इस फीचर का यूज जो आप कर सकते हो मैं आपको बता दूं, पहले वो क्लियर कर देता हूं। इस फीचर का यूज आप Alice blue को छोड़ के zerodha में कर सकते हो, Upstox में कर सकते हो, Fyers में कर सकते हो, Samco में कर सकते हो। Only for Zerodha Alice blue में नहीं कर सकते। इसका कारण ये है कि Alice blue सिंबल प्रोवाइड नहीं करता, वो एक यूनिक टोकन प्रोवाइड, एक यूनिक कोड प्रोवाइड करता है हर सिंबल का, और इसलिए इस फीचर को उसके अंदर इंप्लीमेंट नहीं करा जा सका। बाकी हमने चार ब्रोकर के अंदर कर दिया है और इसका आपको लाइव डेमो दिखा देता हूं। तो एग्जाम्पल क्या है, काफी ट्रेडर बैंक निफ्टी या निफ्टी पे ट्रेड करते हैं या किसी भी option पे ट्रेड करते हैं, तो उनको क्या चाहिए कि जिस टाइम पे उनका सिग्नल आता है उसके पास जो नियरेस्ट प्राइस है, मतलब सपोज मानो अभी इक्कीस हजार अठारह चल रहा है, इक्कीस हजार पाँच सौ अठारह, और मेरा सिग्नल यहाँ बनता है, तो इसका नियरेस्ट क्या होता है, इसका नियरेस्ट होता है इक्कीस हजार पाँच सौ। तो मेरी इक्कीस हजार पाँच सौ की Call बाय हो जाए या पुट बाय हो जाए, जो भी आप करना चाहते हो वो बाय या सेल हो जाए, जो भी आप करना चाहते हो, तो आप ऐसा कैसे करोगे? मतलब ये डायनेमिक वैल्यू है कि आप डायनेमिक वैल्यू जो प्राइस चल रहा है उसकी नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस को कैसे बाय करोगे। तो पहले हमारे पास फीचर था कि आप डायरेक्ट टारगेट करते थे कि मुझे ये बाय करना है, ये Call बाय करनी है, ये पुट बाय करनी है। पर अब एक फीचर ऐसा ऐड कर दिया है जो पूरे इंडिया के अंदर, पूरे वर्ल्ड के अंदर आपको कोई प्रोवाइड नहीं कर रहा, डायनेमिक स्ट्राइक प्राइस, जहां पर आपका चार्ट वैल्यू देता है, जैसे बैंक निफ्टी ने अगर इधर ट्रिगर करा और अभी चल रहा है इक्कीस हजार पाँच सौ तैंतीस, तो ये 500 के स्ट्राइक प्राइस को बाय कर लेगा, या कॉल बाय करवा लो या पुट बाय करवा लो। आप चाहते हो इससे नीचे की बाय करे वो भी कर लेगा। आपको दोनों से के बारे में लाइव डेमो दिखाऊंगा। उससे पहले हम चलते हैं अपनी वेबसाइट पे और यहाँ से हम एक जरूरत, ये जो डेमो दिखाने वाला हूँ मैं आपको zerodha के ऊपर दिखाने वाला हूँ। सेम चीज आपको Fyers पे करनी है, सेम चीज Samco पे करनी है, सेम चीज आप, Upstox पे करनी है। तो मैं zerodha पे इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि zerodha पे मेरे पास फंड है और मैं आपको यहाँ डेमो दिखा सकता हूँ। सबसे पहले हम चलते हैं सेंटेक्स के पेज पे। ये मैंने सेंटेक्स का पेज खोला और सेंटेक्स के पेज पे जाने के बाद हम एक ऑर्डर बनाएंगे। zerodha पे क्लिक करके एक ऑर्डर बनाएंगे, इसे सेंटेक्स बनाना कहते हैं। एक सेंटेक्स बनाएंगे बैंक निफ्टी का। तो मैं zerodha पे चलता हूं और zerodha पे सेंटेक्स बनाने के लिए मैं ले लेता हूं ये वीकली, वो ले लेता हूं वीकली, क्या कहते हैं, वीकली option, और इसका सिंबल कॉपी कर लेता हूं। ये मैंने वीकली सिंबल का option कॉपी कर लिया कि इस पे मेरा ऑर्डर लगे। और मैं चलता हूं अपने सेंटेक्स पेज पे, आपके सामने इधर आ गया। मैंने रेगुलर ऑर्डर लगाया और जो जिस सिंबल पे मैं काम करना चाहता था वो सिंबल डाला, एनएफओ डाला, क्वांटिटी 25 डालनी है आपको, लॉट साइज नहीं डालना है, यहाँ क्वांटिटी डालनी है कि बैंक निफ्टी में अभी 25 का लॉट साइज है तो इधर 25 डलेगी, बाय डाला। और अभी मैं मार्केट ऑर्डर नहीं दिखा रहा क्योंकि जैसे मैं ऑर्डर लगाऊंगा मार्केट में बाय हो जाएगा और लॉस होने लगेगा, कोई भी एनालिस्ट नहीं कर रखा, तो इसलिए हम लिमिट ऑर्डर दिखाएंगे। आप मार्केट ऑर्डर लगा सकते हो। लिमिट ऑर्डर में पीआर है, पीआर के अंदर मैंने बोला जो एलटीपी है उससे बीस रुपए नीचे मेरी बिड लगे, पच्चीस रुपए नीचे कर देता हूं, पच्चीस रुपए नीचे मेरी बिड लगे। एमआईएस ऑर्डर कर देता हूं, जनरेट कोड। जैसे मैंने कोड को जनरेट करा, यहाँ पर सेंटेक्स आ गया। इस सेंटेक्स को ट्रिगर कराते के साथ ही मेरा ऑर्डर zerodha पे लग जाएगा। पर अभी क्या लगेगा, अभी जो वैल्यू लगेगी वो लगेगी इक्कीस हजार सात सौ पे की Call पे ऑर्डर लगेगा, क्योंकि हमने जो डायनेमिक प्राइस जो हम टारगेट कर रहे हैं सिंबल, वो इक्कीस हजार सात सौ की Call को कर रहे हैं और जो कि वीकली वीकली बैंक निफ्टी का option है। तो मैंने इसे कॉपी करा, अब मैं इसे कोड फाइल पे ले जाता हूँ, यहाँ मैं ले जाता हूँ और इस कोड को यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो हमें डायनेमिक वैल्यू चाहिए, तो डायनेमिक वैल्यू के लिए आपको क्या करना है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले जो भी आपका प्राइस है उसके आगे आपको एक करली ब्रैकेट लगाना है। एज ए एग्जाम्पल मैं लगा देता हूं, इधर करली ब्रैकेट आपको दिखाने के लिए लगा रहा हूं। ये मैंने करली ब्रैकेट लगाया और ये मैंने करली ब्रैकेट लगाया। तो यहां पर आपको एक करली ब्रैकेट लगा देना है कि जो भी आपको ट्रिगर से प्राइस मिलेगा वो प्राइस उसके नियरेस्ट उठाएगा। तो आपको ये करली ब्रैकेट लगाना, अभी मैं रिमूव कर देता हूं इस करली ब्रैकेट को, और आपको जो कोड डालना है वो ऊपर वाला कोड डालना है। थ्री करली ब्रैकेट स्टार्ट में होंगे, three curly bracket back end में होंगे और बीच में क्लोज लिखा होगा। ये कोड उठाना है आपको कॉपी करना है और इधर डाल देना है जहां पर आप करली ब्रैकेट लगा रहे थे, जहां पर प्राइस आता है, मतलब आपको प्राइस पे लगाना है। आप देख सकते हो मैंने जो स्ट्राइक प्राइस था उसको रिमूव करके उसके बदले मैंने इस कोड को लगा दिया। अच्छा, मैं एक चीज और आपको बता दूं, ट्रेडिंग व्यू पे ये जो फीचर है ओनली फॉर वर्जन 4 इंडिकेटर पे काम करेगा और, और इनबिल्ड इंडिकेटर पे काम करेगा, जो ऑफिशियल ट्रेडिंग व्यू के इनबिल्ड इंडिकेटर है। अदरवाइज आप किसी और इंडिकेटर पे लगाते हो, वर्जन 3 पे, वर्जन 2 पे, वर्जन 1 पे, तो ये फीचर काम नहीं करेगा। बाकी जो पहले चलता था वो सारे काम करेंगे, पर ये फीचर काम नहीं करेगा ऑप्शन ट्रेडर वालों का, जो मैं बता रहा हूं डायनेमिक स्ट्राइक प्राइस। ये मैंने लगा दिया। उसके बाद आपको एक कोड और चाहिए होता है, वो कोड मैं लेके आ रहा हूं आपके सामने। एक मिनट मैं कॉपी कर रहा हूं दूसरी स्क्रीन से। और इस कोड के अंदर आपको क्या करना होता है, इस कोड का मैं ऊपर आपके सामने पेस्ट कर देता हूं। इसके अंदर आपको ये बताना होता है कि आपको क्या चाहिए। मतलब मैंने इसमें बताया कि हाँ मेरा डायनेमिक प्राइस आए, जो भी प्राइस आए। अब जो प्राइस आएगा वो अलग आएगा, हो सकता है 21,505 हो, 510 हो, तो मेरे को उसको क्या करना है, नियरेस्ट करना है। तो मेरे को कितने से करना है, 100 से करना है। तो मैं कोमा के साथ इस कोड को उठाऊंगा और इधर डाल दूंगा सबसे लास्ट में। आप चाहो तो कोमा लगा के भी डाल सकते हो, जैसे मैंने कोमा लगाया और इस कोड को डाल दिया नियरेस्ट 100, मतलब जो नियरेस्ट 100 के पास होगा उस वैल्यू पे मेरा ऑर्डर लग जाए। अब मैं इस कोड को कॉपी करता हूं आपके सामने, ये मैंने कंट्रोल सी से कॉपी करा और अपने ट्रेडिंग व्यू अकाउंट पे चलता हूं। ट्रेडिंग व्यू पे अकाउंट पे चलने के बाद मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन डालता हूं। आप इस चीज को किसी भी इंडिकेटर पे लगा सकते हो, वर्जन 4 होना चाहिए या ऑफिशियल इंडिकेटर होना चाहिए। आई रिपीट, मैं रिपीट कर रहा हूं, फिर बाद में आप नहीं बोलना आपका ऑर्डर नहीं लग रहा है। और मैंने ये ऐड अलर्ट करा। ऐड अलर्ट करने के बाद आपको पता होगा कि हमें वेबहुक यूआरएल ऐड करना होता है। यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना होगा और अपना वेबहुक यूआरएल ऐड करना होगा। आपका वेबहुक यूआरएल यहाँ पर मिलता है इंडियन मार्केट का, आप इस पर क्लिक करोगे आप ऑटोमेटिक कॉपी हो जाता है आपका वेबहुक यूआरएल, जो कि मैंने पहले से डाल रखा है। इधर मैं एज अ टैग कुछ भी लिख सकता हूँ, एज अ टैग मैं लिख देता हूँ लॉन्ग, आप कुछ भी लिख सकते हो, सलमान खान, शाहरुख खान, जो भी टैग डालना चाहते हो अपने चेक करने के लिए कि आपने कौन सा अलर्ट्स बनाया, वो चीज आप यहाँ डाल सकते हो। इंटर मार के मैं अपना सेंटेक्स डाल देता हूँ, मेरा सेंटेक्स। अब होगा क्या, मैं इसे सेव कर देता हूँ और अलर्ट्स की विंडो में जाता हूँ तो आप देखोगे मेरा एक अलर्ट्स बन गया। ये चीज आप इंडिकेटर के साथ भी कर सकते हो, मैं हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ इसलिए कर रहा हूँ, मेरे पास टाइम नहीं है और मुझे चीजें ट्रिगर करानी होती है। तो अब क्या है, जो भी नियरेस्ट वैल्यू होगी ऑटोमेटिक उससे बाय कर लेगा। मैं आपको zerodha के अकाउंट पे ले चलता हूं, यहाँ देख सकते हो कोई भी लिमिट ऑर्डर नहीं लगा हुआ, तो ऑटोमेटिक एक लिमिट ऑर्डर लग जाएगा नियरेस्ट प्राइस के पास। मैं आपको दिखा देता हूं, मैं एक बार इसको ऑफ कर देता हूं शो पॉपअप को, ये इरिटेट करती है शो पॉपअप, इसलिए मैं ऑफ कर रहा हूं, आप चाहो तो इसे ऑन कर सकते हो। तो अभी जो प्राइस चल रहा है आप देख सकते हो 548 समथिंग चल रहा है। इसे जैसे मैं ट्रिगर कराता हूं, जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा यहाँ पर अलर्ट्स आएगा। ये अलर्ट्स आया, मैं इधर गया और इधर मेरा ऑर्डर लग जाएगा। आप देख सकते हो इसके पास जो नियरेस्ट वैल्यू थी, अगर 50 है या 50 से नीचे तो इनने 500 उठाया। अगर 50 है या 50 से ऊपर है तो ये 600 उठाता। तो 21,500 की कॉल इनने ऑटोमेटिक उठा दी। मार्केट रेट से 25 रुपए नीचे लगाया। मार्केट रेट पे मैंने बाय नहीं करा क्योंकि मेरा ऑर्डर लग जाता और फिर मेरे को अचानक ही लॉस होने लगता और डेमो के अंदर काफी लॉस हो जाता क्योंकि मैं काफी ऑर्डर लगा के दिखाऊंगा आपको। तो इस तरीके से आप ऑर्डर लगा सकते हो। ये जो फीचर है आपको कहीं भी नहीं मिलने वाला। ऑटोमेटिक ट्रेडिंग व्यू पे जो प्राइस होगा उसके नियरेस्ट प्राइस ये उठा लेगा। आप बैंक निफ्टी में कर सकते हो, निफ्टी में कर सकते हो और अदर आप अपने जो आप जो S B I, I C I जिनके भी Option Trading जिन पे भी चलती है आप उन पे भी कर सकते हो। बस आपको नियरेस्ट वैल्यू का ध्यान रखना है। मैंने नियरेस्ट वैल्यू इसमें हंड्रेड डाली है क्योंकि इसके अंदर हंड्रेड लेते हैं। अगर मैं bank Nifty sorry S B I में काम कर रहा होता और मेरे को नियरेस्ट प्राइस चाहिए होता तो मैं नियरेस्ट वैल्यू टेन डालता, क्यों टेन से वो कैलकुलेट करता। तो आई थिंक आप समझ पा रहे होगे। अब मैं आपको दिखा दूं, इनने इस पे बिड लगाई, मैं इसे कैंसिल करके दिखा रहा हूं और मैं आपको दोबारा से दिखाऊंगा। ये मैंने कैंसिल करी और इधर आया मैं, तो इधर आने के बाद अभी जो प्राइस चल रहा है पाँच सौ तेरह चल रहा है। तो इसकी जो नियरेस्ट वैल्यू आपको पता होगा कि पाँच सौ तेरह, पाँच सौ अठारह चल रहा है, तो नियरेस्ट वैल्यू पाँच सौ, पाँच सौ ही होगी। मैं दोबारा ट्रिगर करा रहा हूं, इस बार आपको टाइम भी दिखाऊंगा, ऑर्डर का टाइम क्या है। जैसे ट्रिगर कराया आप देख सकते हो तेरह बज के चौवालीस मिनट तैंतीस सेकंड पे ऑर्डर ट्रिगर हुआ है। और अगर हम सर्वर पे जाएंगे तेरह बज के फोर्टी फोर मिनट थर्टी फाइव सेकंड, दो सेकंड के अंदर ऑर्डर लग गया। डिपेंड टू सर्वर करता है, आपके ब्रोकर का सर्वर उस टाइम कितना खाली है, कितना ऑप्टिमाइज है, उस टाइम क्या स्पीड चल रही है, उस ऑर्डर पे डिपेंड करता है। अभी दो सेकंड के अंदर ऑर्डर आ गया और ऑटोमेटिक इनने वैल्यू उठा ली नियरेस्ट इक्कीस हजार पांच सौ। तो इनने बस आपको एक चीज ध्यान रखनी है, आपको ये जरूर बताना है कोड के अंदर कि आप कौन सा ऑप्शन बाय करना चाहते हो, कौन सी एक्सपायरी है। जैसे मैंने पहले से डिसाइड कर रखा था, अगर आप मेरा कोड देखोगे, मैं आपको कोड पे ले चलता हूं, मेरा कोड देखोगे तो मैंने इसके अंदर पहले से वैल्यू दे रखी थी कि बैंक निफ्टी का जो छह अगस्त की एक्सपायरी है उसकी उसकी कॉल बाय करनी है। अब उसकी कॉल कौन सी बाय करनी है, वो स्ट्राइक प्राइस डायनेमिक है कि जो भी प्राइस चल रहा होगा करंट मार्केट में उसका नियरेस्ट प्राइस की कॉल बाय करनी है। पर काफी लोग हैं वो ये चाहते हैं कि भाई हमें जो नियरेस्ट प्राइस चल रहा है ना उससे सौ रुपए नीचे वाली कॉल बाय करनी है। तो ऐसे में आप क्या करोगे, इसके लिए मैंने एक फीचर और बना रखा है, आपको दिखा देता हूं। मैं कोमा के साथ कॉपी करके लेके आ रहा हूं, आप अलग से कोमा डाल सकते हो। जैसे पहले भी मैं कोमा के साथ कॉपी करके लाया था। कोमा क्या कह रहा हूं मैं, आप देख सकते हो, ये कोमा को कह रहा हूं मैं। तो आपको क्या करना है, ये कॉल है, कॉल का मतलब है कैलकुलेटर, कैलकुलेशन, सॉरी कैलकुलेशन। और कैलकुलेशन में आप चाहते हो कि भाई जो नियरेस्ट वैल्यू आए उससे सौ, सौ, सौ स्ट्राइक प्राइस प्लस होके लगे। तो मैं इस वैल्यू को उठा के ऐसे का ऐसा कॉपी करके आपके सामने इधर डाल देता हूं इस कोड के आगे। तो मैंने इस कोड के आगे डाल दिया, स्क्रीन साइज थोड़ा छोटा कर देता हूं, कोड लंबा हो गया इसलिए, और मैं इसे कॉपी कर लेता हूं। इधर है ना डबल करली ब्रैकेट आ गए हैं, इसे मैं एक को रिमूव कर देता हूं।
और मैंने इसे कॉपी करा, आपके सामने कॉपी कर लिया, इधर गया, इधर जाने के बाद पहले मैं ऑर्डर को इसे हटा देता हूं। अब मैंने क्या करा है, जो भी मेरी स्ट्राइक प्राइस है उससे 100 स्ट्राइक प्राइस प्लस होके लगे, प्लस 100 लगा रखा था, मैं कोड दिखा देता हूं एक बार आपको। इधर गया और आप यहाँ देखोगे, यहाँ कैलकुलेशन के अंदर कैलकुलेशन इक्वल प्लस हंड्रेड लिखा है। अगर माइनस हंड्रेड करूंगा तो माइनस हंड्रेड नीचे लगेगा। ये फीचर भी आपको पूरी इंडियन मार्केट में, पूरे इंटरनेशनल मार्केट में कहीं नहीं मिलेगा। तो मैं दिखा देता हूं, इधर गया मैं और इधर जाने के बाद मैं सेंटेक्स को चेंज करता हूं, जो पुराना सेंटेक्स था उसे हटा देता हूं और न्यू सेंटेक्स ऐड कर देता हूं। अगर आप अभी देखोगे प्राइस चल रहा है 548, 544, आप इधर देख सकते हो जो भी प्राइस चल रहा है, आप 70 के आसपास पहुंच गया, 60 पैंसठ के आसपास, और मैं ट्रिगर कराता हूं तो इधर जो नियरेस्ट वैल्यू आएगी मेरी वो आएगी 600 के आसपास, देखते हैं, और उसमें प्लस ऐड हो जाएगा। तो इधर आप देखोगे कि 700 पे लग गई, क्योंकि नियरेस्ट वैल्यू मेरी 600 आई थी, छः, इक्कीस हजार छह सौ आई थी, पर हमने क्या बोला है कि 100 स्ट्राइक प्राइस ऊपर लगे, तो इनने 100 स्ट्राइक प्राइस ऊपर जाके लिमिट ऑर्डर लगा दिया। अभी मैं एक एग्जांपल बता रहा हूं, तो मैं लिमिट ऑर्डर लगा रहा हूं। अगर आप देखोगे सेंटेक्स को तो मैंने यहां पर लिमिट ऑर्डर सेलेक्ट करा था। अगर आप मार्केट ऑर्डर सेलेक्ट कर दोगे तो ये मार्केट में बाय करेगा। मैं लिमिट इसलिए लगा रहा हूं, बेकार में वो बाइंग कर लेगा और लॉस होने लगेगा, तो इसलिए मैं कर रहा हूं। तो ये फीचर इतना उम्दा है, अगर आपको Option Trading करनी आती है तो आपके लिए ये तोप से कम नहीं है। आप इससे बहुत कुछ कर सकते हो अगर आप प्रोफेशनल ट्रेडर हो, Option Trading बहुत अच्छी तरीके से जानते हो। पर अगर आप न्यू यूजर हो, एज अ बिगिनर हो, तो हो सकता है आप इसमें काफी बड़े लॉस करो, हो सकता है कि आपको ये चीजें समझ ना आए। तो इसलिए इस चीज का ध्यान से यूज करना कि इस चीज को बनाया किस लिए गया है। ये चीज बनाई इसलिए गई है कि आप डायनेमिक वैल्यू उठा लो। काफी लोग होते हैं, पहले क्या चल रहा था मैं थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं। अच्छा एक चीज क्लियर कर दूं, जो लोग नए हैं जिनको पता नहीं, ट्रेडिंग व्यू पे ऑप्शन का और फ्यूचर का चार्ट अवेलेबल नहीं है, एनएससी का ऑप्शन और फ्यूचर अवेलेबल नहीं है। ऐसे में हम क्या करते थे, स्पॉट से ऑर्डर लगाते थे, स्पॉट पे हमारी स्ट्रेटेजी ट्रिगर होती थी और जैसे ही वो ट्रिगर होती थी उस टाइम जो भी जिस सिंबल का प्राइस चल रहा होता था, एज एग्जांपल बैंक निफ्टी का 21,700 की कॉल का जो प्राइस चल रहा उस टाइम पे वो बाय कर लेता था, या लिमिट ऑर्डर लगा रहे थे उससे नीचे जो भी हमने डाल रखा उतने पे ऑर्डर लगा देता था। पर अब क्या है कि आपको टारगेट नहीं करना सिंबल, आपको स्ट्राइक प्राइस ऑटोमेटिक डायनेमिक मिल रही है। डायनेमिक का मतलब जो यहाँ पर प्राइस है उसके नियरेस्ट। अब नियरेस्ट की मैं वैल्यू समझा दूं, जैसे अभी इधर आप देख सकते हो इक्कीस हजार फाइव, नहीं सॉरी इधर चल रहा है प्राइस ग्रीन में इक्कीस हजार सात सौ चौदह रुपए प्राइस चल रहा है। इसकी नियरेस्ट वैल्यू क्या है? इसकी नियरेस्ट वैल्यू है सात सौ रुपए, मतलब नियरेस्ट सात सौ रुपए वाला कॉल को उठाएगा। अच्छा मैं आपको दिखा देता हूं एक चीज और, अभी हमने प्लस में डाला था, कोड को कोड पे ले चलता हूं, इधर मैं चेंज कर सकता हूं पर आपको फिर समझ नहीं आएगा। अभी हमने प्लस डाला था, अब इसे हम माइनस कर देते हैं। जैसे ही मैं माइनस करूंगा, अब जो नियरेस्ट वैल्यू है उससे सौ रुपए का स्ट्राइक प्राइस नीचे ले लेगा, मतलब सौ स्ट्राइक प्राइस को नीचे ले लेगा। थोड़ा सा बोलने में मेरे को डिफिकल्टी हो रही है, आई थिंक आप समझ पा रहे होगे।
और मैं इधर जाता हूँ, कोड को चेंज करता हूँ। अब मैंने बोला जो नियरेस्ट वैल्यू आए उससे 100 स्ट्राइक प्राइस नीचे आ जाए। तो अभी नियरेस्ट वैल्यू क्या चल रही है आप ग्रीन प्राइस में देख सकते हो, 600 समथिंग चल रही है, तो इसकी नियरेस्ट वैल्यू आएगी 700। और हम ट्रिगर कराते हैं, ट्रिगर कराने के बाद ये ट्रिगर हुआ। अब हम इधर जाते हैं तो इधर देखोगे सात सौ, पाँच सौ आई इसका मतलब वैल्यू हम, और 500 जो प्राइस आया तो उसकी नियरेस्ट वैल्यू 500 आई थी और उस सॉरी 700 आई थी और 700 में से उन्होंने 100 माइनस कर दिया क्योंकि आपने कैलकुलेशन 100 माइनस डाली है। एक बात का ध्यान रखना, कैलकुलेशन ऑप्शनल है, इसका यूज आप ऑप्शन, ये कंपलसरी नहीं है कि आप इसका यूज करो, आप चाहो तो इसको जीरो भी रख सकते हो। एज एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ, इसे भी कैंसिल करता हूँ और मैं इधर कोडिंग फाइल पे चलता हूँ वर्चुअल स्टूडियो में, और इधर मैं कैलकुलेशन में कर देता हूँ माइनस जीरो कि मुझे भाई कोई कैलकुलेशन चाहिए नहीं, मेरी जो भी स्ट्राइक प्राइस नियरेस्ट है उस पर ही लगे। तो आप इसे जीरो रख के भी ऑर्डर ट्रिगर करा सकते हो। मैं आपके सामने ट्रिगर कराने जा रहा हूँ और मैं इसे जाता हूँ। वीडियो लंबी ना बने इसलिए मैं थोड़ा सा फास्ट बोलता हूँ और मुझे पता है काफी लोगों को समझ नहीं आता जो बिगनर हैं, पर ये डिपेंड आपके आईक्यू लेवल पे करता है कि आप कितनी जल्दी इस चीज को समझ रहे हो और कितना ऑप्टिमाइज है आपका माइंड, कितना शार्प है आपका माइंड जो चीजों को समझ सकता है और आप इस चीजों को यूज कर सकते हो। अभी आप देखोगे जो प्राइस चल रहा है इस 21,708 चल रहा है, 707 708, इसकी नियरेस्ट वैल्यू क्या होगी, 700 होगी। तो जब हम ट्रिगर कराएंगे उस टाइम की जो नियरेस्ट वैल्यू होगी उस प्राइस को उठाएगा ये। अभी 600 के नीचे, 700 के नीचे आ गया तो इसका मतलब 700 उठाएगा ये नियरेस्ट वैल्यू, और अगर आप देखोगे तो 700 पे लग गया, ऑटोमेटिक इनने स्ट्राइक प्राइस उठा लिया। इस तरीके से आप मल्टी ऑर्डर डाल सकते हो और बहुत कुछ कर सकते हो। अब मैं आपको एक मल्टी ऑर्डर दिखा देता हूं। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप चाहते हो कि आपकी एक वैल्यू तो लगे इस प्राइस पे, मतलब जो नियरेस्ट वैल्यू, और एक उससे नीचे लगे, तो ऐसा कैसे करोगे? डेमो के लिए काफी लंबे वीडियो बना रहा हूं मैं। अब मैं क्या करता हूं, मैं इस कोड को कॉपी कर लेता हूं और इसको नीचे पेस्ट कर देता हूं, जिससे मैं आपको अलग से दिखा सकूं। अब आपको क्या करना है, इसके अंदर से ये लास्ट वाला जो ब्रैकेट होता है, स्क्वायर ऑफ ब्रैकेट होता है, आपको इसको रिमूव करना है, इसके आगे कोमा लगाना है। और मैं आपके सामने कोमा लगा देता हूं और इंटर मार के दोबारा से एक कोड पेस्ट कर देना। पेस्ट कर दिया मैंने। अब इसके अंदर जो आगे एक स्क्वायर ऑफ ब्रैकेट है इसको रिमूव करना है। ये हमारा मल्टी कोड बन गया, एक ऊपर वाला ऑर्डर एक नीचे वाला ऑर्डर। अब मैं चाहता हूं एक तो नियरेस्ट पे लगे और एक सौ पे नीचे लगे, मतलब सौ स्ट्राइक प्राइस नीचे लगे। सौ कर देता हूं क्योंकि इसके अंदर स्ट्राइक प्राइस सौ से ही होता है, बैंक निफ्टी में पचास से नहीं होता, इसलिए मैंने माइनस हंड्रेड करा। तो एक तो नियरेस्ट लगेगी, एक सौ नीचे लगेगी। अब मैं इस कोड को कॉपी कर लेता हूं आपके सामने, मैं कंट्रोल सी से मैंने कॉपी करा और इस ऑर्डर को मैं हटा देता हूं, जो मेरा पहला ऑर्डर लगा था आपके सामने मैंने हटा दिया। ट्रेडिंग व्यू पे गया और इधर जाके मैंने कोड को चेंज कर दिया, जो सिंटैक्स था उसे चेंज कर दिया। मैं रिपीट कर रहा हूं, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, मैं ऑर्डर हॉरिजॉन्टल लाइन से इसलिए डाल रहा हूं क्योंकि आपको मैं लाइव ट्रिगर करके दिखा सकूं। आप चाहो अपने इंडिकेटर के साथ डाल सकते हो, ऑफिशियल इंडिकेटर होना चाहिए या वर्जन फोर इंडिकेटर होना चाहिए अगर आप किसी की पाइन स्क्रिप्ट यूज कर रहे हो या अपनी बनाई हुई यूज कर रहे हो।
अब मैं इसे ट्रिगर कराता हूं, आपके सामने ये मैंने ट्रिगर कराया। ट्रिगर कराते ही यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, जो कि मैंने अभी वॉइस को ऑफ कर रखा है, यहाँ अलर्ट्स आ गया। अगर आप यहाँ देखोगे तो दो ऑर्डर आ गए। अब आप देखोगे एक तो 700 पे आया है, जो नियरेस्ट वैल्यू थी 700 थी, और एक 600 पे आया है। तो दोनों पे इनने लिमिट ऑर्डर लगा दिए। लिमिट ऑर्डर इसलिए लग रहे हैं कि मैंने लिमिट ऑर्डर लगा रखा। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मैंने जो सेंटेक्स बनाया था लिमिट ऑर्डर का बनाया था, इसलिए लिमिट ऑर्डर लग रहे हैं। तो आई होप आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा इस चीज का। और मैं अभी भी कह रहा हूं कि पूरी इंडिया के अंदर आप इस चीज को ढूंढोगे आपको ये चीज नहीं मिलेगी। पहली बात, ये फीचर नहीं मिलेगा। सेकंड चीज की इस प्राइस के अंदर आपको जो फैसिलिटी दी जा रही है वो फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगी। आप एक बार इसको ट्राई कर सकते हो। और हमने पेपर ट्रेडिंग रख रखी है, पेपर ट्रेडिंग टोटली फ्री है, उसका कोई चार्ज नहीं लिया जाता। आप एनएससी के अंदर जो जितने भी सिंबल है उन पे पेपर, जो भी ट्रेडिंग व्यू पे डाटा उन पे आप पेपर ट्रेडिंग कर सकते हो। हाँ, ऑप्शन फ्यूचर पे नहीं कर सकते क्योंकि ट्रेडिंग व्यू पे ऑप्शन फ्यूचर नहीं है। तो आपने देख लिया कि ये दो ऑर्डर लग गए। ऐसे आप 50 ऑर्डर भी लगा सकते हो सिंगल ट्रेड पे। मैं इसे भी कैंसिल करता हूं। अब एक थोड़ा सा अलग डेमो दिखा दूं। कई लोग चाहते हैं कि जब उनका नियरेस्ट प्राइस हो उसी प्राइस पे उनकी कॉल बाय हो और उसी प्राइस का नियरेस्ट का पुट बाय हो, ऐसा कुछ चाहते हैं। मुझे नहीं पता कैसा चाहते हैं, आप उल्टा सीधा ऊपर नीचे कुछ भी कर सकते हो। तो मैं दिखा देता हूं आपको क्या करना है। मैं इसे कर देता हूं सीई को कर देता हूं पीई, पीई होता है आई थिंक, हाँ कैपिटल में पीई पुट हो गया ये। और इसके अंदर मैंने कर दिया कि भाई अब मैं इस कैलकुलेशन का जो, जो 100 था इसे भी जीरो कर देता हूं कि भाई मेरे को नियरेस्ट ही चाहिए। आप चाहो तो इसको कैलकुलेशन को ऊपर नीचे कर सकते हो जैसे मैंने आपको समझाया है। और इसकी वीडियो आगे भी डीपली बना दूंगा, अभी ये बस एक लर्निंग वीडियो है। मैंने एक कोड कॉपी करा, अब मैं चाहता हूं मेरा एक कॉल भी लगे और मेरी एक पुट भी लगे नियरेस्ट प्राइस पे। मैंने एक कोड कॉपी कर लिया, ट्रेडिंग व्यू पे गया, फिर से अपनी हॉरिजॉन्टल लाइन ली। ये मेरी फेवरेट है, हॉरिजॉन्टल लाइन पे अलर्ट्स लगाना, मेरा टाइम बच जाता है, इसलिए मैं इसलिए बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। मेरी काफ़ी वीडियो में आप यही देखोगे। मैंने कॉपी करा, कॉपी करने के बाद मैं अलर्ट्स ट्रिगर कराऊंगा, अलर्ट्स यहाँ पर आएगा। ट्रेडिंग व्यू का बेसिक आपको समझना पड़ेगा। अगर आप ट्रेडिंग व्यू को नहीं जानते, नहीं यूज करना जानते, तो ये बॉट आपके किसी काम का नहीं है। पर अगर आप जानना चाहते हो तो आप यूट्यूब पे सर्च करोगे, बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी। वर्ल्ड की नंबर वन वेबसाइट है ट्रेडिंग व्यू। अब मैं आपके सामने ट्रिगर कराने से पहले zerodha को दिखा देता हूँ। zerodha पे कोई भी ऑर्डर नहीं है और मैं इसे ट्रिगर कराता हूं आपके सामने। ये मैंने ट्रिगर कराया, जैसे ट्रिगर कराऊंगा यहाँ अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आ गया और आप यहाँ देखोगे दो ऑर्डर लगेंगे मेरे, एक मेरा कॉल लगा और एक मेरा पुट लगा। आप देख सकते हो यहाँ पीई लगा है और यहाँ सीई लगा है, दोनों मेरे सेम नियरेस्ट प्राइस पे लगे। अगर हम इधर जाएं तो इधर जो प्राइस चल रहा है ग्रीन में देखोगे 680 चल रहा है। 680 का नियरेस्ट क्या होता है? 680 का नियरेस्ट होता है 700, मतलब कि इसके पास कौन सा स्ट्राइक प्राइस है, 700 ही है। तो 700 का इनने ऑर्डर लगा दिया, कॉल पुट का दोनों का ऑर्डर लगा दिया। इससे पहले भी मैंने एक कॉल पुट की वीडियो बनाई है जिसके अंदर आप कवर कैसे करते हो, पुराने ऑर्डर को क्लोज करना, नए ऑर्डर को लगाना, उस चीज में भी आप इसका यूज कर सकते हो। उस वीडियो को ध्यान से देख लेना। Thank you for watching this video. बस मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को शेयर करें और लोगों को पता चले कि हाँ ऐसे भी फीचर मार्केट में अवेलेबल है। Thank you for watching this video and bye.